हेलो दोस्तों, स्वागत है आपसे कि मेरे channel the real study club में। दोस्तों I hope आप सभी के एग्ज़ाम आज अच्छे तरीके से सबमिट हो गए होंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी, क्योंकि बहुत से बच्चों ने आज पहली बार OBE exam अटैम्प्ट किया है तो उन्हें घबराहट हो रही थी कि किस तरह से OBE exam दे रहा है, कैसे क्वेश्चन आएगा, कैसा आंसर देना है। तो बहुत से बच्चों को डाउट हो रहे थे और बहुत से बच्चों के पास बुक्स भी नहीं थी, किस तरह से लिखना है, क्या लिखना है। तो आज क्या दिक्कत आई और नेट में दिक्कत आई या नहीं आई, तो इन्हीं सब के बारे में बात करेंगे और कि आपका Question paper कैसा था और क्या लिखना था और कितने नंबर आ सकते हैं आप। तो पहले बात करते हैं क्या दिक्कत हुई आज। तो दोस्तों आज मुश्किल ही किसी बच्चे को दिक्कत हुई होगी। जिस तरह से मैंने दोस्तों वीडियो में बताया था कि 10 से 15 मिनट आपको लग सकते हैं कि आपकी साइड एरर हो सकती है, बट एस ओ एल ने अपनी साइड बिल्कुल ही ठीक ठाक चलाई है और मुश्किल से किसी को दिक्कत हुई होगी। तो दिक्कत हुई भी होगी तो पाँच पाँच मिनट हुई होगी मुश्किल से किसी को दिक्कत Question paper डाउनलोड करने में, वरना जब हम हमारा जो Question paper आने वाला था उससे पहले साइड बिल्कुल एरर हो गई थी, तो साइड पर एरर एकदम से दिखाने लगा था। तो उस टाइम हमें थोड़ी घबराहट हो गई थी कि लग रहा है फिर से ये साइड एरर होने वाली है। तो फिर 10 मिनट बाद साइड फिर से ठीक ठाक काम करने लगी और सभी के क्वेश्चन मेरे ख्याल से मैक्सिमम सभी के Question paper आराम से डाउनलोड हो गए। जितना टाइम पहले एस ने पिछली बार OBE exam में लगाया था Question paper डाउनलोड करने में, तो उससे काफ़ी सुधार करके इस बार साइड में जल्दी सबके Question paper डाउनलोड हो गए होंगे। तो मुश्किल से थोड़ी दिक्कत हुई होगी, बस पाँच मिनट के लिए हुई होगी, वरना मुश्किल से किसी को Question paper डाउनलोड करने में दिक्कत हुई होगी। अब बात कर लें कि जैसे ही Question paper सबने डाउनलोड कर लिया, अब आती है हमारी आंसर लिखने की बात। तो बहुत से बच्चे अब मेरे से कमेंट करने लगे कि सर हमें आंसर बता दीजिए, आंसर बता दीजिए, क्योंकि जो Question paper बीए प्रोग्राम वाला इंग्लिश का आया था तो वो मैंने तुरंत अपलोड कर दिया था कि जैसे ही Question paper आया तो मैंने अपलोड कर दिया कि बच्चों को दिक्कत ना हो, अगर किसी का डाउनलोड नहीं हुआ तो उस बच्चे को दिक्कत ना हो। तो इसलिए मैंने अपनी यूट्यूब चैनल पे भी वो Question paper अपलोड कर दिया बीए प्रोग्राम इंग्लिश वाले बच्चों का। तो इसकी वजह से बहुत से बच्चों को दिक्कत नहीं हुई होगी। तो I hope कि सभी का एग्ज़ाम हुआ होगा। तो अब आई बात आंसर करने की। आंसर देखिए दोस्तों कि आंसर किस तरह से आए थे उसमें उसमें सॉरी क्वेश्चन किस तरह से आए थे। तो क्वेश्चन देखिए आपके बुक में से ना सिर्फ दो क्वेश्चन पूछे गए थे, दो, बाकी सब आपको क्वाइड के ऊपर पूछे गए हैं। मतलब मैक्सिमम इतना ईजी Question paper था कि ग्रेजुएशन लेवल का तो ये बिल्कुल भी Question paper था ही नहीं। तो इस तरह से इतना इजी Question paper था कि आपको मैं जो भी लिखना था, एक तो पहला था पैराग्राफ में से ही आपको आंसर देने थे, फिर दूसरा दोस्तों उसमें मैचिंग करनी थी मैं, और जो दो क्वेश्चन थे बुक में से देखने के लिए तो उनमें उन्होंने उसका नाम भी दे दिया कि आप ये जो क्वेश्चन है इस वाले बुक से कर सकते हो। तो उन्होंने बुक का नाम भी ऊपर दिया था, फ्रिक्वेंसी करके कुछ उसका बुक का भी नाम इन्होंने दिया था। तो इस तरह से आप अपने आंसर दे सकते थे, बट बहुत से बच्चे बोले सर आंसर बता दो, आंसर बता दो। आंसर बताने के लिए उसमें नौबत ही नहीं आनी चाहिए। तो पहली बात तो ये कि आप खुद पढ़ के समझ सकते हो कि क्या लिखना है।
तो मैक्सिमम सभी बच्चों ने अपने क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा, जिसमें से आपको तीन क्वेश्चन अटैम्प्ट करने थे और छः क्वेश्चन आए थे, छः में से तीन करने थे, तो सभी ने तीन क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लिए होंगे। तो यानी मान के चलिए आपका पचहत्तर नंबर का पेपर आया था, एक क्वेश्चन पच्चीस नंबर का हो गया, तो आपने तीनों क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लिए होंगे। I hope कि बहुत ईजी था यार, कोई दिक्कत नहीं थी उसमें। तो I hope कि सभी ने अपने क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा, तो मुश्किल से ही कोई बच्चा रह गया हो। आपका Question paper बहुत इजी था, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी आंसर देने के लिए। आप आराम से आंसर दे सकते हो, या तो आप गूगल से भी सर्च मार सकते थे, ये तो इतना सा सिंपल सा था, तो आप गूगल से भी सर्च मार के कर सकते थे और अपने आप से भी, जिन बच्चों ने किया होगा अपने आप से भी बहुत से बच्चों ने किया होगा। I hope कि बहुत से बच्चों ने अपने दिमाग से ही पेपर कर दिया होगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। और अब बात करते हैं कि जब हमने ये Question paper आया था, अटैम्प्ट कर लिया, क्वेश्चन के आंसर भी दे दिए हमने, अब हमारे कितने नंबर आ सकते हैं। तो देखिए कि मैक्सिमम आपके तीन क्वेश्चन थे, तो तीन क्वेश्चन में से अगर आपने अपनी तरफ से किया है तो सबके मान के चलिए पचहत्तर नंबर का था, तो पचहत्तर में से दोस्तों पचपन साठ नंबर मैक्सिमम सबके बन जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात। अगर आपने प्रॉपरली जवाब उसके क्वेश्चन के आंसर के दिए हैं, तो अगर आपने प्रॉपरली जवाब दिए हैं तो पचपन से साठ नंबर आराम से बन जाएंगे। अब टीचर के ऊपर है वो, आप आपने किस तरह से लिखा है, कितना लिखा है, क्या लिखा है, तो वो टीचर देखेगा। वैसे मेरे ख्याल से पचपन से साठ नंबर सभी बच्चे के बनने चाहिए, क्योंकि इतना ईजी था, तो उसमें कोई वैसा नहीं था पेपर कि हाँ हम नहीं कर सकते, तो इजीली पेपर था। तो पचपन से साठ नंबर सभी के मैक्सिमम, जो मैक्सिमम बच्चे हैं इतने बन जाने चाहिए, और उससे ऊपर बन जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि बहुत से बच्चों ने गलती भी करी होगी कि बाद में अपलोड हुई होगी या कुछ दिक्कत भी हुई होगी उन बच्चों को, तो ऐसे भी बच्चे हैं कुछ दिक्कत हुई होगी बहुत से बच्चों को, तो मान सकता हूँ कि ऐसे बच्चे हैं जो पहली बार वो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उन्हें दिक्कत हुई होगी कन्फर्मली। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपने Question paper कर लिया, ठीक है, Question paper डाउनलोड हो गया और आपने आंसर दे लिया। अब बात आती है अपलोड करने की, तो अपलोड करने में कोई दिक्कत आई थी? तो दोस्तों मुश्किल से मुझे ऐसा लगता है कि अपलोड करने में बिल्कुल ही किसी को दिक्कत नहीं आई, सबके जो आंसर है आराम से अपलोड हो गए थे साइड पर, तो इजीली सबके क्वेश्चन अपलोड हो गए थे, जितने भी आपने किए थे छः में से तीन, तो वो सारे आराम से अपलोड हो गए थे। तो मुश्किल मुझे मुझे लगता है कि कोई रिव्यू कमेटी में गया होगा, तो रिव्यू कमेटी में कोई बच्चा गया भी होगा तो उसने स्क्रीनशॉट I hope ले लिया हो कि मुश्किल से थोड़े बहुत बच्चे होंगे जो गए होंगे रिव्यू कमेटी में, वरना सभी बच्चों ने अपने चार घंटे के अंदर कर दिया होगा। अब जो बच्चा सोच रहा हो कि हम पाँचवा घंटा यूज़ कर लें, तो उसके लिए तो आपको प्रूफ चाहिए था, तो I hope कि आपने प्रूफ ले लिया हो कि अगर कोई नेट की दिक्कत आई हो किसी बच्चे को तो उसने प्रूफ ले लिया स्क्रीनशॉट। तो बस दोस्तों यही था कि सभी के पेपर आज मुझे ऐसा लगा कि सभी के पेपर अच्छे खासे हो गए और कोई दिक्कत आई है तो मुश्किल ही किसी बच्चे को दिक्कत आई है। और अब इस पेपर की टेंशन छोड़ के अब नेक्स्ट पेपर की तैयारी शुरू कर दीजिए, जिस चीज़ का भी आपका पेपर है उसकी तैयारी शुरू कर दीजिए। और अब आपको तो पता लग ही गया होगा किस तरह से आपको Question paper डाउनलोड करना है, अपलोड करना है, तो मैक्सिमम सभी बच्चों को पता लग गया होगा। तो आज ये ये पेपर था जो बैक वाले बच्चे थे, फर्स्ट ईयर वाले, उनका पेपर था, और जो थर्ड ईयर वाले बच्चे हैं फर्स्ट पेपर अटैम्प्ट करेंगे उनका पेपर नौ तारीख से है, तो वो पहली बार अटैम्प्ट करेंगे जो थर्ड ईयर वाले बच्चे हैं, सीधे जो पहला पेपर देंगे थर्ड ईयर का, तो वो सीधा नौ तारीख को अटैम्प्ट करेंगे। तो I hope कि सभी के पेपर आराम से हो जाए। और मैं आपके साथ हमेशा बना रहूँगा, कोई भी दिक्कत होगी आप बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो बस यही वीडियो थी, I hope सभी को अच्छे अच्छा लगा हो कि पेपर अच्छे से गया हो सभी का। और बस दोस्तों आगे भी आपके साथ हमेशा बना रहूँगा, तो आपका सपोर्ट चाहिए। वीडियो शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, ठीक है दोस्तों। तो थैंक यू.